स्टील काउंटर्स, मेटल काउंटर्स, उनमें मूव है और अब रिलायंस भी आधा परसेंट तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। रिलायंस की स्ट्रेंथ इस हफ्ते थी कि हम अट्ठारह हजार के ऊपर भी ब्रेकआउट कर पाए। क्या अब ये फिर से एक तैयारी कर रहा है बाजार को ऊपर खींचने की? सुमित, रिलायंस पर क्या स्ट्रेंथ दिख रही है, क्या ये बड़ी मूव दे सकता है आज दिन में?
जी बिल्कुल, कल के इवनिंग सेशन में भी हमने बोला था कि बिल्कुल हर एक डिप्स को आप यूटिलाइज कीजिए। ओवरऑल जो हमारा टारगेट है that is around two five double zero. Stop loss अभी भी आप मेंटेन कर सकते हैं आज के लो के करीबन का, that is around two one one four, two sorry चौबीस सौ दस के करीबन आप उसका एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए, पच्चीस सौ दस का टारगेट।
हम्म। श्रीकांत, एक आखिरी सवाल मैं आपसे ज़रूर पूछूँगा अभी, लेकिन ठीक उससे पहले एक बार इंडेक्स के बारे में बता दूँ। अट्ठारह हज़ार आप निफ्टी स्पॉट पे इस समय देख पा रहे हैं, फ्यूचर्स भी अट्ठारह हज़ार के ऊपर ही आ गए हैं। तो आज का जो शुरुआती झटका लगा वो करीब सत्तर अस्सी पॉइंट का वो आपको रिकवरी देके गया। उसमें रिलायंस भी एक बड़ा कंटेंडर है, आप अट्ठारह हज़ार स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप, आप गेनर्स में देखेंगे तो आपको सिचुएशन ज़्यादा ठीक दिख जाएगी अभी। हालाँकि टोटल नंबर के हिसाब से हम ठीक नहीं है, बीस शेयर ही बढ़त के साथ हैं, निफ्टी के तीस शेयरों में अभी भी गिरावट है, लेकिन आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि बीस शेयरों ने ही निफ्टी के अंदर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट की रिकवरी दे दी है। आप एफ एंड ओ के अंदर चेक कीजिए, सिर्फ पचास शेयर हैं और एक सौ छत्तीस शेयर उसके सामने खड़े हैं टूटे हुए, लेकिन फिर भी बाजार के अंदर रिकवरी आ रही है। सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शंस मेरे को और चेक करनी है, क्योंकि वहां पे जाके अभी भी उतना कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ रहा है, इसलिए जो जिस जिसको जितने जितने पैसे मिले वो अपने हिसाब से ट्रेड करता जाए और निकलता भी जाए। श्रीकांत, एक ऐसा शेयर आप मेरे को बता के जा सकते हैं, मैं इस वॉलेटिलिटी से थोड़ा परे होके एक शांति से इन्वेस्टमेंट शुरू करना चाहता हूँ, वो मैं अगले तीन महीने के लिए आप समझिएगा कि मैं रखूंगा और हर महीने एक बड़ा चंक उस शेयर के अंदर डालना चाहूंगा। आपको कोई ऐसा शेयर है आपके पास?
बिल्कुल, तो देखिए वैसे इस मार्केट में सॉरी या परफेक्ट, अगर इस मार्केट की अगर बात करें तो मुझे लगता है कि ये मार्केट इसी रेंज में आ, मुझे लगता है कि और काफी सारा वक्त निकालेगा। सत्रह पाँच सौ मोटा मोटी लोअर लेवल्स रहेंगे, अठारह हजार पाँच सौ के लेवल्स हायर साइड पे रहेंगे और इन स्टॉक इन पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर हमें लगता है कि ऐसे आ, कई सारे स्टॉक होंगे मिड साइज के कि जो यहाँ से परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। हमें लगता है कि जैसे डिफेंस में बड़ी एक्टिविटी आई है और डिफेंस में कई सारे स्टॉक्स में खरीदारी बनती जा रही है, हमें लगता है कि वहां पे कोचिन शिपयार्ड ये एक ऐसा स्टॉक है जो 500 के करीब ट्रेड कर रहा है और ये हमें लगता है कि in next three months of time 620 650 के लेवल्स दिखा सकता है। करंट लेवल से काफी अट्रैक्टिव है क्योंकि ये स्टॉक अपने करेक्टिव पैटर्न को कंप्लीट करते हुए 500 के करीब अपना बेस बना रहा है। तो अगर इस लेवल से अगर मैं खरीदता हूँ तो हमें लगता है कि इसमें एक डिसेंट अपसाइड है, तो कोचिन शिपयार्ड लॉन्ग करके चले। और जैसे कि अभी बात हुई और जैसे हमने अभी चार्ट देखा, अल्ट्राटेक सीमेंट यहाँ पे अच्छी तेजी बनी है और हमें लगता है कि अल्ट्राटेक सीमेंट में जैसे मोमेंटम बना है, इसके बाद हमें लगता है कि बाकी सीमेंट कंपनीज को भी हमें क्लोजली ट्रैक करना पड़ेगा, वहां पे भी अच्छे मोमेंटम बन सकते हैं।